नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। 26 जनवरी 2022 को राज्य स्तरीय गणतंत्र दिवस समारोह रिज मैदान शिमला में आयोजित किया जाएगा। राज्यपाल श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर समारोह की अध्यक्षता करेंगे। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर और शहरी विकास मंत्री श्री सुरेश भारद्वाज भी राज्य स्तरीय गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होंगे। गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य पर जिला स्तर पर भी समारोह आयोजित किए जाएँगे। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष श्री विपिन सिंह परमार सोलन में जिला स्तरीय गणतंत्र दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे। जल शक्ति मंत्री श्री महेंद्र सिंह ठाकुर बिलासपुर में, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री श्रीमती सरवीन चौधरी कुल्लू में और तकनीकी शिक्षा मंत्री डॉक्टर रामलाल मारकंडा लाहौल स्पीति के मुख्यालय केलांग में जिला स्तरीय गणतंत्र दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे। ग्रामीण विकास मंत्री श्री वीरेंद्र कंवर चंबा में, उद्योग मंत्री श्री बिक्रम सिंह हमीरपुर में, शिक्षा मंत्री श्री गोविंद सिंह ठाकुर ऊना, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल जिला सिरमौर के मुख्यालय नाहन, बहुउद्देशीय परियोजना एवं ऊर्जा मंत्री श्री सुखराम चौधरी जिला कांगड़ा के मुख्यालय धर्मशाला, वन मंत्री श्री राकेश पठानिया जिला किन्नौर के मुख्यालय रिकांगपिओ और खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले मंत्री श्री राजेंद्र गर्ग मंडी में जिला स्तरीय गणतंत्र दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे। विधानसभा उपाध्यक्ष डॉक्टर हंसराज ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री के साथ चंबा में जिला स्तरीय गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होंगे। राज्य सरकार प्रदेश में सभी वर्गों के कल्याण के लिए कृत संकल्पित है। बच्चों, युवाओं, महिलाओं और वृद्धों के लिए सरकार द्वारा अनेक योजनाओं का क्रियान्वयन किया जा रहा है। इसी तरह की एक योजना है पंचवटी योजना, जो वरिष्ठ नागरिकों के लिए अच्छी सेहत और मनोरंजन का उपहार है। हिमाचल प्रदेश के वरिष्ठ नागरिकों को सेहतमंद रखने तथा उन्हें मनोरंजन के साथ पार्क और बगीचों की सुविधा उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से सरकार ने संपूर्ण प्रदेश में पंचवटी योजना की शुरुआत की है। इस योजना के अंतर्गत ग्रामीण विकास विभाग के माध्यम से सभी विकास खंडों में मनरेगा योजना के तहत आवश्यक सुविधाओं से युक्त पार्क और बगीचे विकसित किए जा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश पंचवटी योजना का सारा खर्च हिमाचल प्रदेश सरकार ही वहन कर रही है। इस योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए जिला सिरमौर के विकास खंड नाहन की दो पंचायतों में कार्य किए जा रहे हैं, जिसमें ग्राम पंचायत महीपुर के गाँव बेचड़ का बाग में पाँच लाख पैंतीस हजार दो सौ सतासठ रुपए खर्च करके पार्क का निर्माण किया जा चुका है तथा ग्राम पंचायत कोलावाला भुड में कार्य प्रगति पर है, जिसके लिए पाँच लाख इक्यासी हजार रुपए की राशि स्वीकृत हुई है। यह योजना वरिष्ठ नागरिकों की स्वास्थ्य संबंधी आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए आरंभ की गई है। इस योजना में स्वच्छ भारत मिशन और चौदहवें तथा पंद्रहवें वित्त आयोग से प्राप्त राशि का उपयोग किया जा रहा है। इन पार्कों के निर्माण के लिए न्यूनतम एक बीघा समतल भूमि की आवश्यकता होती है।
ग्राम पंचायत महीपुर के बेचड़ का बाग में जो पंचवाटिका बनी है, उसमें खड़े हैं।
तो मैं आप सबको इसके बारे में बताना चाहूँगा। ये जो पंच पंचवाटिका बनी है, हिमाचल प्रदेश सरकार की बहुत अच्छी पहल है और मैं इसका स्वागत करता हूँ कि सरकार ने ये बेहतरीन निर्णय लिया।
ऐसा पार्क पहली बार बना है, जो लोगों के लिए बहुत ही अच्छा सुविधाजनक रहेगा कि लोग इधर उधर जाते थे घूमने तो अब यहाँ पे शाम के टाइम सभी लोग घूमने आते हैं और बच्चों के लिए भी फ़ायदा है, नौजवान पीढ़ी के लिए सबसे बड़ा फ़ायदा है कि थोड़ा टाइम लगा के नशे दूर भी रहेंगे और अपनी फिजिकल फिटनेस भी सही रहेगी। और ऐसा पार्क तो मेरे को लगता है कि काफ़ी ज़रूरत थी, हर जगह ज़रूरत है, हर पंचायत में होना चाहिए और खेल सुविधा भी होनी चाहिए और पार्क के साथ वातावरण भी अच्छा है और हर बंदे के लिए उसके यानी कि एज के मुताबिक भी, जैसे कोई हमारा बुज़ुर्ग है उसकी गाड़ी लेके यहाँ आ सकता है, आराम से पकड़े चल सकता है और ये बहुत अच्छी चीज़ है हमारे लिए।
हिमाचल प्रदेश पंचवटी योजना के तहत इन पार्कों में औषधीय पौधे लगाने के साथ साथ सैर के लिए 500 से 1000 मीटर के ट्रैक का निर्माण, बारिश के समय बैठने के लिए वर्षा शालिका का निर्माण, पार्कों में चारों ओर बाड़बंदी, शौचालय और पीने के पानी की सुविधा उपलब्ध करवाई जा रही है। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा पंचवटी योजना के तहत बनाए गए पार्क वरिष्ठ नागरिकों को स्वस्थ और खुशहाल जीवन व्यतीत करने में वरदान साबित हो रहे हैं और वृद्धजन अपने घरों में कैद न रहकर सुबह शाम पार्क में आनंद से जीवन जी रहे हैं। हिमाचल प्रदेश की अधिकतम जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है और उनके लिए पंचवटी योजना सार्थक साबित हो रही है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जाँच के लिए आज आठ लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से एक सौ तिहत्तर लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि छह लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक इकतालीस लाख पैंतालीस हजार आठ सौ निन्यानवे लोगों की जाँच की जा चुकी है, जिनमें से उनतालीस लाख चार हजार पाँच सौ इक्यासी सैंपल की जाँच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख चालीस हजार चार सौ बहत्तर लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से दो लाख सत्ताईस हजार आठ सौ लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और आठ हजार सात सौ छियासठ व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel IPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।